हेलो डियर स्टूडेंट, तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं navy agniveer SSR के रिगार्डिंग। ठीक है, तो navy agniveer SSR में क्या हुआ है, आपके नए एग्जामिनेशन पैटर्न को दिए गए हैं, नए सिलेक्शन प्रोसेस को दिए गए हैं। पहले आपके नेवी में क्या होता था कि जो आपका पहला जो एग्जाम होता था वो एडमिट कार्ड के कट ऑफ को निकाला जाता था। पहले क्या होता था, एडमिट कार्ड का कट ऑफ निकलता था, ठीक है, एडमिट कार्ड का कट ऑफ आता था और देन फिर जिसके एडमिट कार्ड के कट ऑफ, जिन्होंने एडमिट कार्ड के कट ऑफ को क्रॉस कर लिया, ये भी आपके स्टेट वाइज ही कट ऑफ आते थे। तो जिन्होंने एडमिट कार्ड के कट ऑफ को क्रॉस कर लिया उनके लिए क्या होगा आपका, उनके लिए एग्जामिनेशन लिया जाता था और देन फिर उस एग्ज़ाम के थ्रू और उस में जो भी इस, उस एग्ज़ाम में पास होंगे, जैसे मान लेते हैं एडमिट कार्ड का कुछ कट ऑफ आया, उस कट ऑफ के रिगार्डिंग आपका अगर नंबर है आपका ट्वेल्थ का, टेंथ का, ठीक है, तो आपको क्या होगा, एग्जामिनेशन देने के लिए बुलाया जाएगा। और देन फिर जब एग्जामिनेशन देंगे आप तो आपका वहाँ से सिलेक्शन होगा और एग्जाम में क्या होंगे, आप अगर क्वालिफाई करेंगे तो आपको फिजिकल पी पी एफ टी होगा, फिजिकल फिटनेस टेस्ट, और देन फिर इसके बाद मेडिकल होगा और उसका क्या होगा, आपके पास सिलेक्शन हो जाएगा आपका। ठीक है, तो ये आपका प्रोसेस होता था पहले एसएसआर में। लेकिन अब एसएसआर जब अग्निवीर जब से आ गया है आपका, इसका नया पैटर्न को चेंज किया गया है। तो इस बार के नए पैटर्न में क्या दिया गया है उसके बारे में हम जानेंगे, क्या क्या चेंजेस देखने को मिल रहे हैं इस बार के नए एग्जामिनेशन पैटर्न में, उसके बारे में अच्छे से समझेंगे। ठीक है, और सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में जानेंगे और कितने चरण में एग्जाम होंगे इसको भी समझेंगे। ठीक है, तो अब एडमिट कार्ड का जो कट ऑफ है वो वाला कह सकते हैं कि पेचीदा खत्म हो चुका है। अब सभी स्टूडेंट के लिए बराबर कह सकते हैं इक्वल मात्रा में, या फिर कह सकते हैं आप इक्वल आपके लिए अपॉर्चुनिटी है कि आप अच्छे से एग्जाम देकर अग्निवीर में सिलेक्शन ले। कैसे लेंगे, क्या करेंगे, कैसे कैसे क्या होगा, उन सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में कंप्लीट हम डिटेल्स के थ्रू डिस्कशन करेंगे। नेवी अग्निवीर के रिगार्डिंग आपके क्लासेस भी चलेंगे, तो जिन स्टूडेंट्स को आपको क्लासेस चाहिए वो आपको क्लासेस के लिए ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखेंगे ताकि हम जल्दी से जल्दी क्लासेस को स्टार्ट कर सकें। जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी का कमेंट आएगा उतना ज़्यादा से ज़्यादा हम क्लासेस को स्टार्ट करेंगे। पहले भी हमने नेवी एसएसआर के रिगार्डिंग कुछ क्लासेस दिए हैं और जैसा आपका कमेंट आएगा उसके अनुसार क्लासेस को प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो आइए बढ़ते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की ओर। सिलेक्शन हमारे प्रोसेस जो होंगे वो कैसे कैसे क्या क्या होंगे। तो यहाँ पे जो होगा सिलेक्शन प्रोसेस जो होगा अग्निवीर एसएसआर के रिगार्डिंग, वो वन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री बैचेस के रिगार्डिंग हम इस वीडियो में बात करेंगे, यानी अभी के जो बैचेज आए हैं उसके रिगार्डिंग हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो जीरो वन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में क्या क्या होंगे, कैसे कैसे क्राइटेरिया होंगे आपके, उसके बारे में सबसे पहले डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले क्या होगा, ये जो हमारे सिलेक्शन प्रोसेस होंगे वो थ्री फेजेज में होंगे। क्या होंगे, थ्री फेजेज या फिर थ्री स्टेजेस में होंगे, जिसमें कि पहला स्टेज जो होगा शॉर्ट लिस्टिंग स्टेज होगा। ठीक है, <clears throat> तो पहला स्टेज क्या होगा आपका स्टूडेंट, शॉर्ट लिस्टिंग स्टेज होगा, जिसमें कि क्या होंगे, कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन एग्जामिनेशन होंगे। देखिए पहले जो शॉर्ट लिस्टिंग होता था ना वो एडमिट कार्ड के कट ऑफ के थ्रू होता था, लेकिन अब ऐसा नहीं रह गया। अब आपका एग्जामिनेशन बेस्ड कह सकते हैं कि शॉर्ट लिस्टिंग हो गया और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, कह सकते हैं बहुत ही बढ़िया किया गया है नेवी में, जो कि नेवी में पहले जब एडमिट कार्ड के थ्रू कट ऑफ आते थे तो बहुत सारे स्टूडेंट को एग्जामिनेशन देने का मौका ही नहीं दिया जाता था, लेकिन जब से ये प्रोसेस को चेंज किया गया है तब से ये बहुत ही बढ़िया कर दिया गया है और सभी स्टूडेंट्स को एग्जामिनेशन देने का मौका मिल पा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे थ्री स्टेजेस में एग्जामिनेशन होंगे, जिसमें कि पहला स्टेज जो होगा वो शॉर्ट लिस्टिंग का स्टेज होगा। ठीक है, पहला स्टेज होगा शॉर्ट लिस्टिंग स्टेज होगा, देख सकते हैं, जिसमें कि कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन एग्जामिनेशन लिए जाएंगे। इस ऑनलाइन एग्जामिनेशन में क्या सिलेबस होंगे वो अभी हम जस्ट बात करेंगे।
देन फिर उसके बाद आपको रिटन एग्जामिनेशन होगा एक, फिर पीएफटी होगा, रिटन एग्जामिनेशन आपको वहाँ पे लिखने वाला होगा, ठीक है। फिर पीएफटी फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा और देन फिर initial medical and final recruitment medical examination होगा। इनिशियल मेडिकल और फिर फाइनल मेडिकल कैसे कैसे हो गए, क्या हो गए, शॉर्ट लिस्टिंग होगा, फिर written examination, PFT, initial medical, फिर फाइनल मेडिकल, ठीक है। चलिए सबसे पहले आपको स्टेज वन के बारे में अच्छे से बताएंगे कि स्टेज वन में कंप्यूटर बेस्ड जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन होंगे उसमें क्या क्या करने आपको होंगे। तो स्टेज वन में जो आपके कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन एग्जामिनेशन होंगे उसमें क्या होगा, आपका जो क्वेश्चन दिए जाएंगे उसके थ्रू आपको क्या होंगे, शॉर्ट लिस्टिंग किया जाएंगे। देखिए यहाँ पे लिखा जा रहा है कि short listing would be based on marks obtain, जो मार्क्स आपके ऑब्टेन होंगे इंडियन नेवी इंट्रेंस टेस्ट में उसमें जो मार्क्स ऑब्टेन होंगे उसके थ्रू आपका शॉर्ट लिस्टिंग किया जाएगा। ये जो शॉर्ट लिस्टिंग कैरीड आउट जो होगा ये स्टेट वाइज मैनर में होगा। State wise manner in the sense आपके जो कट ऑफ निकलेंगे शॉर्ट लिस्टिंग के रिगार्डिंग वो आपके स्टेट वाइज होंगे, ठीक है। और यहाँ पे लिखा जा रहा है the cut off mark for short listing next stage for selection process may vary from state to state. कहा जा रहा है कि जो कट ऑफ मार्क्स होंगे शॉर्ट लिस्टिंग के बाद जो नेक्स्ट स्टेज का वो स्टेट बाई स्टेट वेरी कर सकता है और as vacancy have been allotted in state wise manner. क्यों वेरी कर सकता है? क्योंकि जो वैकेंसी है वो स्टेट वाइज मैनर में एलोकेट किया गया है इस कारण से। जैसे मान लेते हैं किसी स्टेट में, मान लेते हैं बिहार में, ठीक है, बिहार में मान लीजिए पचास सीट है और मान लीजिए दिल्ली में सौ सीट है, ठीक है। तो सिंपल सा बात है जिसमें पचास सीट होगा उसका कट ऑफ ज़्यादा जाएगा ताकि कम स्टूडेंट को लिया जा सके, क्योंकि पचास सीट ही है। लेकिन यदि दिल्ली की बात करेंगे तो हमारा कट ऑफ कम जाएगा और कट ऑफ तो मार्क्स पे भी डिपेंड करता है कि कौन स्टूडेंट कितना कैसे कैसे मार्क्स लाया गया है, उसके अनुसार भी अगर मार्क्स के लिए हम थोड़ा देर के हटा दें, दोनों जगह के मान लेते हैं स्टूडेंट को इक्वल जैसे मार्क्स आए हैं तो उसके अनुसार दिल्ली का जो कट ऑफ होगा वो कम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसमें ज़्यादा स्टूडेंट को लेना है, ठीक है। तो ऐसे ऐसे होते हैं। तो स्टेट वाइज मैनर में वैकेंसी है तो कट ऑफ भी स्टेट वाइज मैनर में ही जाएगा, समझ रहे हैं। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट आगे में क्या है हमारा, आगे में है कि आपको ये सभी तो हमने बता दिया आपको, जो आपके कह सकते हैं कि यहाँ पे जो कैंडिडेट होंगे उनके लिखा जा रहा है कि अगर यदि आपके सिमिलर कट ऑफ होंगे, मान लेते हैं कि सिमिलर कट ऑफ मार्क्स आ गए कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन में, यानी सीबीटी में दो स्टूडेंट के यदि सिमिलर मार्क्स आ गए तो higher percentage in the qualification examination, यानी यानी टेन प्लस टू में जिनका हायर कह सकते हैं कि परसेंटेज होगा उनको क्या होगा, स्टेज टू के लिए सेलेक्ट किया जाएगा, ठीक है। यदि दो स्टूडेंट के सेम आ गए आपके कट ऑफ मार्क्स तो जिनका, जिन स्टूडेंट का टेन प्लस टू में ज़्यादा मार्क्स होगा उनको क्या किया जाएगा, स्टेज टू के लिए सिलेक्शन लिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर लिखा जाएगा कि the percentage will be calculated taking into consideration best of three subject, जो तीन सब्जेक्ट जो होंगे आपके उसके, उसको ध्यान में रखकर आपके परसेंटेज के टेन प्लस टू के जो परसेंटेज होंगे उसको ध्यान में रखा जाएगा, ठीक है। वो तीन सब्जेक्ट कौन से होंगे, तो फिजिक्स, मैथमेटिक्स और आपके केमिस्ट्री, बायोलॉजी या फिर कंप्यूटर साइंस, जो भी आपका सब्जेक्ट होगा उसके अनुसार, ठीक है। चलिए ये हमारा स्टेज वन का होगा। स्टेज वन में जो हमारे क्वेश्चन होंगे वो कैसे कैसे होंगे, तो सौ क्वेश्चन आपको दिया जाएगा, हर एक क्वेश्चन का एक मार्क्स होगा, हिंदी इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन होगा, ठीक है, मल्टी लैंग्वेज होगा, मल्टी। आप उसके बाद जो आपका एग्जामिनेशन होगा उसमें उसमें क्या क्या पूछा जाएगा, तो इंग्लिश पूछा जाएगा, साइंस पूछा जाएगा, मैथमेटिक्स पूछा जाएगा और जनरल अवेयरनेस पूछा जाएगा, ठीक है। ये चार सेक्शन से आपके स्टेज वन में सौ क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है कि जो आपके क्वेश्चंस का लेवल होगा वो क्या होगा, आपके ठीक है, तो क्या आ गया आपका टेन प्लस टू के एग्जामिनेशन में, तो क्या होंगे आपके स्टूडेंट, जो आपके टेन प्लस टू का जो लेवल होगा एग्जामिनेशन का, उसी लेवल के आपके क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिए जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या होगा, जो एग्जामिनेशन ड्यूरेशन होगा वो वन आवर का होगा। तो ये सीबीटी का हमारा टोटल फंडा है, ठीक है, क्या पूछे जाएंगे, कैसे कैसे पूछे जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं और हम क्या कि जो हमारे ए, क्या होंगे नीचे कि जो कैंडिडेट जो होंगे वो required to pass in all section as well as in aggregate. अच्छा देखिए यहाँ पे नया पैटर्न निकाला गया है कि जो कैंडिडेट होंगे उनको प्रत्येक सेक्शन में पास होना पड़ेगा और एग्रीगेट में भी पास होना पड़ेगा। एग्रीगेट मतलब ओवरऑल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है कि the Indian Navy reserve right to determine the passing marks in each section and in aggregate. कहा जा रहा है कि इंडियन नेवी के पास ये राइट है कि वो अपने प्रत्येक सेक्शन और कह सकते हैं कि एग्रीगेट यानी ओवरऑल के कट ऑफ को वो डिसाइड कर सके, ठीक है। पेनाल्टी फॉर रॉन्ग कितना होगा आपका, वो जीरो यानी जीरो पॉइंट टू फाइव यानी वन फोर्थ, क्या होंगे वन फोर्थ मार्क्स आपके क्या होंगे पेनाल्टी के लिए आपको काटे जाएंगे, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं यहाँ पे, यहाँ पे कि जो चलिए ये, ये बात आपको स्टेज वन के रिगार्डिंग अच्छे से समझ में अभी तक आ चुका होगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे स्टेज टू के रिगार्डिंग। स्टेज वन में सीबीटी होंगे, सीबीटी में सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा, एक घंटा का एग्जाम्स होगा, दोनों बाइलिंगुअल होंगे, इंग्लिश, मैथमेटिक्स, साइंस और आपके जनरल अवेयरनेस ये पूछे जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे zero point two five marks का नेगेटिव मार्किंग होगा। उसके अनुसार कट ऑफ निकालेंगे, कट ऑफ निकलेगा स्टेट वाइज, क्योंकि जो आपके जो वैकेंसी है वो स्टेट वाइज है, ठीक है। स्टेज टू में क्या होगा, स्टेज टू में रिटन एग्जामिनेशन होगा, पीएफटी होगा, इनिशियल मेडिकल होगा। रिटन एग्जामिनेशन में क्या होगा आपके, इसके सिलेबस क्या होंगे वो आपके इंडियन नेवी के साइट पे मिल जाएगा। यदि आपको स्टेज टू का सिर्फ सिलेबस चाहिए होगा तो आप हमें बताइएगा, हम आपको उसके सिलेबस को अच्छे से बताएंगे। एक सिलेबस का वीडियो वीडियो बना देंगे जिसमें कि आपको एकदम टॉपिक वाइज सिलेबस बताया जाएगा, किसका, स्टेज वन का और स्टेज टू दोनों का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट में फिजिकल स्टैंडर्ड में होगा, पीएफटी में क्या होगा आपका, रन होगा, ठीक है, उठक बैठक होगा, पुशअप होगा और बेंट नी सीटअप होगा। यानी मेल के लिए साढ़े छः मिनट में one point six kilometre run करना है और फीमेल के लिए आठ मिनट में one point six kilometre run करना है। स्क्वायर जो उठक उठक बैठक होगा वो मेल के लिए बीस होगा, फीमेल के लिए पंद्रह होगा। पुशअप सिर्फ मेल के लिए है, फीमेल के लिए नहीं है। नी बेंट सीटअप जो है वो सिर्फ किसके लिए है, फीमेल के लिए है, जो कि कितना है, दस है। और नीचे लिखा है कि proficiency in sports, swimming and extra curricular activities is desirable, ठीक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है आपका, नेक्स्ट है हमारा मेडिकल के बारे में बात करेंगे कि जो इनिशियल मेडिकल होगा कि उसमें जो स्टेज टू में जो आपका इनिशियल मेडिकल होगा उसमें क्या होंगे, तो वो आपके जो इनिशियल मेडिकल होंगे जिसमें कि आपके सारे बॉडी के प्रत्येक चीज़ों को वहाँ पे आपका चेकअप किया जाएगा, ठीक है, जो कि कहाँ पे होंगे आपके, देखिए इनिशियल इनिशियल मेडिकल में क्या होंगे, सिंपली आपके शरीर को देखा जाएगा और वहाँ पे बताया जाएगा कि आप फिट है कि नहीं है, ठीक है, सिंपल, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं होगा इनिशियल मेडिकल में। और जो स्टूडेंट जिनका इनिशियल मेडिकल निकल जाएगा उनको फाइनल मेडिकल के लिए भेजा जाएगा, जो कि आपके I N S Chilka में, जो कि आपका I N S Chilka कहाँ पे है, उड़ीसा में है, ठीक है। तो I N S Chilka में वहाँ पे आपका ये करवाया जाएगा फाइनल मेडिकल, ठीक है। और नीचे यहाँ पे लिखा जा रहा है कि allocated by within maximum period of twenty one days. अच्छा ये चीज़ अपील के लिए दिया जा रहा है। चलिए नेक्स्ट क्या है आपका, मेरिट लिस्ट है। मेरिट लिस्ट में क्या होंगे आपके, जो स्टेज टू के रिटन एग्जामिनेशन को निकाल पाएंगे, जिनका फिजिकल फिटनेस टेस्ट और मेडिकल निकल जाएगा, क्या होगा, उनको मेरिट लिस्ट उनका बनाया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट लिखा जा रहा है कि the cut off marks for issue of call up letter for final recruitment examination I N S Chilka may vary. ये भी आपका स्टेट बाई स्टेट, सब स्टेट के अलग अलग फाइनल आपके कह सकते हैं कि फाइनल कट ऑफ जो लेटर होते हैं, फाइनल मेडिकल जो आपके होने के बाद जो फाइनल लिस्ट आएगा जिसमें कि आपका कट ऑफ दिए जाएंगे, वो स्टेट बाई स्टेट वेरी कर सकता है। हम थोड़ा सा बात करेंगे कि फाइनल मेडिकल में क्या होगा। स्टेज थ्री जो है वो आपका फाइनल मेडिकल है, जिस इस फाइनल मेडिकल में क्या होंगे, आपके सारे बॉडी के एक एक चीज़ों को आपको चेकअप किया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए इसमें मेडिकल स्टैंडर्ड को, और ये कहाँ पे होगा, ये भी आपका हमने कहा आपको कि I N S Chilka में ही होगा ये, ठीक है। इसमें क्या ध्यान दिया जा रहा है कि ये आपके यहाँ पे मिलिट्री डॉक्टर क्या होंगे, सारे चीज़ों को चेक करेंगे। इसमें कि आपका जेंडर को भी दिखा जाएगा। देखिए any candidate if found to have predominant character, देखिए इसमें जेंडर को चेक किया जाएगा, मेल फीमेल आपके वैकेंसी है तो मेल फीमेल को ध्यान में रखकर ये निकाला गया है, तो मेल फीमेल को वहाँ पे चेक किया जाएगा। किसी अदर प्रकार के वहाँ पे कैरेक्टर देखने को मिलेगा तो वहाँ से भी कैंडिडेचर को कैंसिल किया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे लिखा जा रहा है, ठीक है। चलिए any candidate having undergone gender reassignment surgery will be clear unfit, ठीक है। कोई भी जेंडर रीअसाइनमेंट सर्जरी, कोई जेंडर चेंज का सर्जरी करवाया होगा तो उसको भी अनफिट माना जाएगा। नेक्स्ट आपका जो मेडिकल में होगा वो क्या होगा आपका, वो आपका प्रेगनेंसी होगा। आपका कोई फीमेल जो है यदि प्रेग्नेंट पाई जाती है तो उसको भी, उसके कैंडिडेचर को भी आपके कैंसिल किया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, मिनिमम हाइट। <clears throat> मिनिमम हाइट जो है वो आपका चेक किया जाएगा, जो कि 157 सेंटीमीटर होना चाहिए मेल के लिए और 152 सेंटीमीटर होना चाहिए किसके लिए, फीमेल के लिए, ठीक है। ये आपका क्या है, मिनिमम हाइट है। चलिए नेक्स्ट क्या है आपका, टैटू चेक किया जाएगा। Permanent body tattoo are only permitted on inner face और forearm, that is from inside the elbow to the wrist and on the reverse side of the palm और बैक डोर्सल, ठीक है। जो आपके परमानेंट टैटू कहाँ पे होना चाहिए, वो आपको कहाँ पे, फोर आर्म्स के बीच होना चाहिए और कहाँ पे होना चाहिए, पाल्म और बैक डोर्सल में आपका होना चाहिए, ठीक है। बैक डोर्सल भी यानी पीछे की ओर आपके हैंड में होना चाहिए, बाहरी किसी भी प्रकार से नहीं दिखना चाहिए वो टैटू। और लिखा जा रहा है कि permanent body tattoo of any other part of the body, और किसी अदर पार्ट पे परमानेंट बॉडी टैटू बनवा लीजिएगा तो क्या होगा, आपके कैंडिडेचर को कैंसिल किया जाएगा, ठीक है। आप वहाँ पे टैटू नहीं बनवा सकते हैं, ठीक है। चलिए तो टैटू के रिगार्डिंग हमने आपको बता दिया है। आपको जो भी टैटू बनाना है तो फोर आर्म्स में बनाइए, फिर आप पाल्म में बनाइए, वहाँ पे जो लिखवाना है महाकाल का भक्त जो लिखवाना है लिखवाइए, लेकिन और जगह लिखवा लीजिएगा तो वहाँ पे आपको निकाल दिया जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपका the candidate must be good physical और मेंटल हेल्थ। फिजिकल और मेंटल हेल्थ होना चाहिए, सिंपल बात है, ये तो होना चाहिए, तभी तो सिलेक्शन वहाँ पे होगा। चलिए तो ये क्या होंगे, मेडिकल स्टैंडर्ड हो गया। और क्या कुछ बच गया, और यहाँ पे जो है आपका मेडिकल में लिखा जा रहा है कि candidates are advise to get their ears clean और वैक्स। कहा जा रहा है कि आपको जो कान है उसको वैक्स करवा के लाना है वहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे and tartar remove from the teeth, और जो टीथ में जो भी आपके गंदगी होते हैं या फिर तार जो फंसे होते हैं उसमें, वो उस तार को हटाना है।
और इस तक क्योंकि ये सभी चीज़ वहाँ पे आपके चेक किए जाएंगे, ठीक है। और रेगुलेशन रिगार्डिंग हाइट रिलैक्सेशन, कुछ जो हाइट रिलैक्सेशन के रिगार्डिंग जो आपका रिलैक्सेशन है वो आपको इंडियन नेवी के साइट पे मिल जाएगा, क्योंकि कुछ कुछ अलग अलग जगह पे क्या होते हैं वहाँ के हाइट को थोड़ा सा कम भी लिया जाता है, ठीक है। तो ये देख लीजिएगा। विजुअल विजुअल स्टैंडर्ड जो होते हैं वो विजुअल स्टैंडर्ड क्या होगा, तो विदाउट ग्लासेस और विथ ग्लासेस, दो यहाँ पे विजुअल स्टैंडर्ड दिए गए हैं। विदाउट ग्लासेस के साथ better eye six by six का होना चाहिए और वर्स्ट आई सिक्स बाई नाइन का, ठीक है। और विथ ग्लासेस के साथ better eye six by six का और वर्स्ट आई कितना सिक्स बाई सिक्स का ये होना चाहिए, ठीक है। तो ये क्या होंगे, मेडिकल एग्जामिनेशन होंगे इस प्रकार से आपके फाइनल में, ठीक है। ये सभी चीज़ों को चेक किया जाएगा। आपको जो इन्फॉर्मेशन देना था stage one, stage two, stage three, तीनों के रिगार्डिंग हमने इन्फॉर्मेशन दिया है। तीन स्टेज में एग्जामिनेशन होंगे, कैसे कैसे किस स्टेज में क्या क्या प्रोसेस होगा उसके बारे में हमने अच्छे से बताया है। और किसी प्रकार का डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। और आपको बता दें कि जो भी स्टूडेंट यहाँ पे इस वीडियोस को देख रहे हैं, ठीक है, जो भी स्टूडेंट इस वीडियोस को देख रहे हैं और इस वीडियोस को देखने के बाद उन्हें लगता है कि हाँ इस सिलेबस के रिगार्डिंग भी वीडियोस बनाया जाए, तो वो ज़रूर इस वीडियोस में नीचे कमेंट करेंगे, उनके रिगार्डिंग सिलेबस को, उनका कमेंट को देखकर सिलेबस के वीडियोस भी बनाए जाएंगे, ठीक है। और साथ ही साथ इसके रिगार्डिंग जल्दी ही कोई बैचेज को भी स्टार्ट किया जाएगा। तो किसी प्रकार का डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखिएगा। तब तक के लिए रखते हैं इस वीडियो को। Thanks for watching my video.